हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे अपने Pharmaceutical Engineering के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की आप लोगों ने बहुत ज़्यादा डिमांड करी थी, तो एक एक करके हम लोग सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे, जिसमें सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे अपने Pharmaceutical Engineering के बारे में। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अपने यूनिट वन के बारे में, तो यूनिट वन में हमारे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, तो सबसे पहला आ जाता है हमारा यहाँ पे write in detail about types of fluid manometers. तो देखो, जो हमारा मैनोमीटर है वो आपको पता है कि हमारे बहुत सारे टाइप के होते हैं, तो ये भी हमारा एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है। बाकी आप लोग को पता ही है कि जो बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनके आगे हमारा वी लिखा होता है, वी मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो जिनके आगे भी हमारा we mention है वो क्वेश्चंस तो आप लोग को बिल्कुल नहीं छोड़ने। बाकी आप लोग को कोशिश करना है कि जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे मेंशन है वो सारे आप लोग एटलीस्ट करके जाओ। तो हमारा यहाँ पे आ जाता है सेकंड क्वेश्चन हमारा रेनॉल्ड्स नंबर के ऊपर, जिसमें आप लोगों को रेनॉल्ड्स एक्सपेरिमेंट के बारे में भी पूछा जा सकता है अगर ये क्वेश्चन लॉन्ग में आता है तो। उसके बाद बर्नौलीज थ्योरम हमारा बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप लोग को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। बर्नौलीज थ्योरम आप लोग को जरूर करके जाना है। और उसके बाद आ जाता है हमारे यहाँ पे mechanism and factors affecting size reduction, तो ये भी हमारा एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, इसको आप लोग जरूर देख लेना। साइज सेपरेशन के ऊपर क्वेश्चंस वैसे जनरली बहुत कम ही पूछे जाते हैं, तो इसको आप लोग एक बार के लिए स्किप कर सकते हो, बस साइज रिडक्शन आप लोग ज़रूर देख लेना। उसके बाद हम लोग फाइनली बात करें तो यहाँ पे आ जाता है हमारा write the principles construction working and usage of. तो आप लोग को पता है कि Pharmaceutical Engineering में मेनली हमारी बहुत सारी मशीनें हैं, तो यहाँ पे अगर यूनिट वन में हम लोग इंपॉर्टेंट मशीनों की बात करें तो यहाँ पे आ जाता है हमारा यहाँ पे ऑरिफिस मीटर, ठीक है। तो ऑरिफिस मीटर आप लोग को बहुत ज़रूर से ज़रूर पढ़ के जाना है, इसके ऊपर हमारा कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। बाकी कभी-कभी यहाँ पे वेंचुरी मीटर और रोटामीटर से भी क्वेश्चन पुटअप कर लिया जाता है। अच्छा देखो, एक लोग एक चीज़ आप लोग समझो कि यहाँ पे जो भी हमारा इंजीनियरिंग का सिलेबस है वो बहुत बड़ा है और क्वेश्चंस यहाँ पे जनरली हर टॉपिक से ही अलग-अलग साल पूछे जाते हैं। बहुत ही कम टॉपिक्स हैं जो कि यहाँ पे रिपीट हुए हैं, तो आप लोग कोशिश करो कि एटलीस्ट आप लोग सारा इतना जितना इसके अंदर मेंशन है वो तो आप लोग बिल्कुल पढ़ ही लो, क्योंकि इंजीनियरिंग में आप लोग को पता है कितनी सारी हमारी मशीनें हैं, तो सबको याद कर पाना तो वैसे भी मुश्किल है। तो एटलीस्ट आप लोग जितना हमारे इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मेंशन है उसको आप लोग ज़रूर कर लेना, ठीक है। और यहाँ पे फिर हमारा मिल्स की बात करें तो आ जाता है हमारा फ्लूइड एनर्जी मिल और बाल मिल, तो ये दोनों आप लोग को ज़रूर करनी है। बाकी टाइम मिलता है तो हैमर मिल भी एक बार देख लेना। और फिर हमारा यहाँ पे सेपरेशन की बात करें तो साइक्लोन सेपरेटर और बैग फिल्टर कभी-कभी यहाँ पे पूछ ले जाते हैं, बट मोस्टली यहाँ पे सेपरेशन से कम क्वेश्चन आते हैं, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया। रिडक्शन से यहाँ पे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो फ्लूइड एनर्जी और बाल मिल, बाल मिल तो आप लोग को ज़रूर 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 देख लेना है, ठीक है।
और यूनिट सेकंड की बात करें तो यूनिट सेकंड में हमारा आ जाता है यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हमारा difference define mechanism and application of heat transfer, तो इसको भी आप लोग एक बार देख लेना। बाकी यहाँ पे डिस्क्राइब फूरियर्स लॉ, अच्छा इसके आगे अभी भी मेंशन कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो फूरियर्स लॉ है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग जरूर देख लेना। उसके बाद कभी-कभी हमारा यहाँ पे हीट एक्सचेंजर और हीट इंटरचेंजर्स में डिफरेंस पूछ लेते हैं, ठीक है। और क्लासीफाई इवापोरेटर्स, तो ये आप लोग जरूर देख लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है। Evaporators and describe application and factors affecting, तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर देख लेना, ठीक है। बाकी टाइम मिलता है तो यहाँ पे आप लोग एक बार डिस्टिलेशन को भी देख लेना। और फिर हम लोग बात करें यहाँ पे इसके जो भी हमारी मशीनें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी जो भी मशीन है तो उसमें हमारी आ जाती है shell and tube heat exchanger, ठीक है। तो इसको आप लोग एक बार देख लेना। बाकी हमारा यहाँ पे इवापोरेटर की बात करें तो यहाँ पे हमारा हॉरिजॉन्टल ट्यूब इवापोरेटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मल्टीपल इफेक्ट ये भी हमारा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इन दोनों को आप लोग जरूर देख लेना। और यहाँ पे मल्टीपल इफेक्ट के अंदर हमारी इकोनॉमी ऑफ मल्टीपल इफेक्ट, ये क्वेश्चन भी कई बार आया हुआ है। अ, बाकी यहाँ पे जो हमारे स्टीम डिस्टिलेशन है, फ्लैश डिस्टिलेशन है, ये दोनों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे डिस्टिलेशन में, ठीक है। एंड यूनिट थ्री की हम लोग बात करें तो यूनिट थ्री में हमारा आ जाता है यहाँ पे write in detail about theory of drying, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारा काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, इसको आप लोग जरूर देख लेना। Theory of drying, mechanism of drying, rate of drying curve along with phases of drying, तो ये क्वेश्चन आप लोग को पूरा अच्छे से पढ़ के जाना है। और उसके बाद यहाँ पे कभी-कभी आप लोगों से थ्योरी ऑफ मिक्सिंग भी पूछ लेते हैं, और differentiate between mixing and blending, तो ये भी आप लोग एक बार देख लेना। बाकी हमारा differentiate between solid and liquid mixing, तो ये भी हमारा कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। और अब हम लोग फाइनली बात करें तो यहाँ पे हमारे यूनिट थ्री के अंदर जो भी हमारी मशीनें लाइक हमारा स्प्रे ड्रायर हो गया और हमारा फ्लूडाइज्ड बेड ड्रायर हो गया और फ्रीज ड्रायर हो गया, तो ये तीनों आप लोग को ड्राइंग में देख लेना है, ठीक है। और टाइम मिले तो एक बार ट्रे ड्रायर भी देख लेना। और मिक्सिंग में बात करें तो आप लोग को सिग्मा ब्लेड मिक्सर और सिल्वर्सन इमल्सीफायर, देखो ये सिल्वर्सन इमल्सीफायर आप लोग को ज़रूर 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 देख लेना है, ये हमारा कई बार आप लोगों से पूछा गया है, तो इसको ज़रूर देख लेना, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे टाइम मिले तो प्लेनेटरी मिक्सर और ट्विन सेल ब्लेंडर भी एक बार आप लोग ज़रूर देख लेना। एंड अब हम लोग यहाँ पे बात करें अपने यूनिट फोर के बारे में, तो यूनिट फोर हमारा हो जाता है, तो यूनिट फोर में हमारे यहाँ पे जैसे कि आ जाता है define various theories and factors affecting filtration, तो इसको भी आप लोग यहाँ पे देख लेना एक बार। बाकी define the theory, principle and application of centrifugation, तो देखो ये दोनों ही क्वेश्चन यहाँ पे हर बार लगभग आते हैं, तो दोनों क्वेश्चन को आप लोग को ज़रूर देख लेना है। एंड थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आ जाता है हमारा यहाँ पे डिफाइन द प्रिंसिपल, वही चीज़ है कि तो इसके अंदर हमारे जो भी मशीनें लाइक हमारा प्लेट एंड फ्रेम फिल्टर, तो ये हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और फिल्टर लीफ ये भी हमारा कई बार आया हुआ है, तो इसको भी देख लेना। बेसिकली देखो इसमें सारी मशीनें इंपॉर्टेंट है हमारी।
जैसे यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगेशन में बात करें तो आप लोग का जो परफोरेटेड बास्केट सेंट्रीफ्यूज है, नॉन परफोरेटेड बास्केट है, ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लगभग आप लोग एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो इन दोनों को जरूर देख लेना। एंड फाइनली हम लोग बात करें यूनिट फाइव की, तो देखो यूनिट फाइव आप लोग की जो इंजीनियरिंग है उसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि यहाँ से एक दो क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे बहुत मतलब कुछ हमारे फिक्स टॉपिक हैं, लाइक हमारा पहले दूसरा जो क्वेश्चन है हमारा, इसमें पहला है हमारा यहाँ पे describe various factors affecting the selection of material for pharmaceutical plant construction. तो ये क्वेश्चन और theory of corrosion, types of corrosion and their prevention, ये दोनों क्वेश्चन आप लोग को जरूर पढ़ लेना है। देखो यूनिट फाइव स्किप मत करना, ये दोनों क्वेश्चन जरूर देख लेना। बाकी टाइम मिलता है तो यहाँ पे हमारा जो है स्टील का जो भी टाइप या फिर कंपोजिशन है उसको भी आप लोग एक बार देख लेना। देखो ये फिफ्थ यूनिट में ये दोनों क्वेश्चन लगभग हर साल ही आप लोग को देखने को मिलते हैं, ठीक है। इन दोनों में से कोई एक या फिर कभी-कभी दोनों ही क्वेश्चन आते हैं, तो यूनिट फाइव जरूर देख लेना है। तो ये थे हमारे यहाँ पे Pharmaceutical Engineering के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे अपने फार्मास्यूटिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि प्रोबेबली आप लोग को आज ही देखने को मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.